प्रदर्शनी का भी अवलोकन करेंगे देश के शीर्षस्थ नेत्रत्वदारा एक ऐसी पहल जिससे छात्रों का मनोबल बढ़ सके और तनाफ बुक्त आनंदमई परीक्षा का मार्ग प्रशस्थ हो सके परीक्षा पे चर्चा एक ऐसा माध्यम जिससे माता पिता अभिभावकों को ये संदेश पहुँचाये जाए कि उन पर अपेक्षाओं का भोज न रहे छात्रों तक ये संदेश पहुँचाये जाए कि सबसे जरूरी है नियमित्ता और अनुशासन से किया गया अध्यया मन जितना प्रसंद रहेगा चाहे जीवन की कोई भी परिक्षा हो नतीजा हमेशा पहतरीन ही होगा समय समय पर अनेक मौकों पर माननिय प्रधान मंत्री जी ने छात्रों को संबोधित किया है और उन्हें प्रेरित किया है और प्रोटसाहित किया है माननिय प्रधान मंत्री ने कहा है The present is God's greatest present Live here and now माननिय प्रधान मंत्री अपनी पूजनिय माता जी के साथ यह चित्र दर्शाता है माता और पुत्र के प्रेम को माननिय प्रधान मंत्री ने चात्रों को संबोधत करते हुए कहा है कि स्वयम को जानिये अपनी क्षमताओं पर गर्व कीजिये अपनी क्षमताओं के साथ नित नए प्रयोग कीजिये यह आपको स्वयम को पहचानने का अफसर देगा हस्ते मुस्कुराते चहरे उस पल का इंतजार करते हुए जब उनके प्रिय प्रधान मंत्री उनके समक्ष होंगे उनके बीच होंगे और उन्हें यह अफसर प्राप्त हो सकेगा जहां प्रधान मंत्री के समक्ष वे अपने प्रश्न और सुझाव रखेंगे प्रधान मंत्री ने हमेशा मौलिक्ता पर जोर दिया और कहा कि मौलिक्ता और रचनात्मक्ता मनुष्य की यात्रा के मार्ग दर्शक बने न की नकल और चोरी Let human creativity prevail over cheating and pleasurism This interaction today is indeed an unique interaction where Honorable Prime Minister, Students, Parents and Teachers are coming together to discuss issues relating to exam life and stress connected with that An online competition for students of class 9-12 graduate and undergraduate college students their parents and their teachers was organized in which more than 1 lakh people participated These innovative and interesting competitions were the catchy caption contest to suggest a punchy, witty and meaningful caption I am inspired contest for classes 9-12 and the My Success Mantra for graduate and undergraduate students For teachers, the Teachers Thoughts competition was organized where teachers shared their experiences and their suggestions to improve the education system and to face the challenge of exams Parents participated in the Learning from My Exam Warrior contest and shared their experiences as to how they taught their children and what they have learnt from their children Beautiful paintings made by teachers and students This event is indeed an exemplary example of Digital India where this event would be telecast and the interaction would reach not only students residing in India but also students residing in different countries The arrival of Honorable Prime Minister at the venue Mananiya Pradhan Mantri The valable Mananiya Pradhan Mantri The valable senor Chhatra Mananiya Pradhan Mantri Chhatra Chhatra मुस्कुराते ये चेहरे माननीय मानव संसाधन विकास मंत्री श्री प्रकाश जावडेकर जी प्रधान मंत्री का स्वागत करते हुए और प्रधान मंत्री जी चितर कला प्रदर्षनी का अवलोकन करते हुए इस कलादीरगा में प्रदर्शित, चुनिंदा कलाकृतियां एवं मूर्तियां, केंद्रिय विद्याले संगठन एवं नवोदे विद्याले समिती के शिक्षकों की रचनात्मक्षमता की अभिव्यक्ति है चात्र अपने प्रियप्रधान मंत्री के साथ इन चित्रों के संदेश को साजहा करते हुए अहिंसा और शान्ती का संदेश देता हुआ महात्मा गान्धी का यह चित्र साथ ही भगवान बुद्ध का चित्र और प्रसन्य चित्र एक बालिका का चित्र और साथ ही एक और प्रसन्य चित्र बालिका जो महाकाली शक्ती स्वरूप देवी के चित्रक्वी विशे में मानने प्रधान मंत्री से अपने विचार साजहा कर रही है हाल ही में आयोजित केंद्रिय विद्याले एवं नवोदे विद्याले के शिक्षकों की त्रचनात्मत्ता को प्रकट करने के लिए विभिन स्तरों पर और अंतरराश्ट्र स्तर पर आयोजित प्रतियोगिता में इन सिक्षकों ने अपनी संदर्यात्मक अभिरुची को यधार्तवादी, लोक कला, अमूर्द कला एवं पारंपरिक कला वर्ग के अंतरगत विभिन माध्यमों जैसे जलरंगों एवं तेलियरंगों द्वारा प्रस्तुत किया है ये कलाकृतिया और मूर्दिया भारत की सामाजिक एवं सांस्कृतिक विविधताओं को प्रकट करती है यदि ये कृतियां एक ओर जीवन के तनाव को मुक्त करती हैं तो दूसरी ओर इन कलाकारों के जीवन के प्रति भृष्टिकोन और उनकी अपेक्षाओं की उतक्रिष्ट अभिव्यक्ति भी है मधुबनी और गोंड कलाक्रतियां यहां इस चित्र कला में प्रदर्शिनी में प्रदर्शित भारतिय जीवन और समाज की विविधताओं को दशाते हुए ये चित्र उत्साह से भरे ये च्छात्र अपने प्रियप्रदान मंत्री के साथ इस चित्र कला में प्रदर्शिनी का अवलोकन करते हुए इसड़्यार्थ टिवाक्रणी और स्केंद लिवे रुपर के लिफ्यू प्रुट्स्ट्री आपने फिर्टवर्दाश बादर्शित्र अपने रिफ्यूर लिवेग्रे और भी रुट्ट्थ नहीं प्रूवलों और व्यूट्यूर्ट्थ प्रुचत्र रव्यूर्द्छि शिर्शस्त नेत्रत्वत्वारा ये एक ऐसी पहल है जिससे छात्रों का मनोबल बढ़ता है और उनके सामने तनाव मुप्त आनंदमई परीक्षा का मार्ग प्रशस्त हो जाता है जी देर में वो शुक करी और हमने आपको बताया जोड़ा तालियो से हम स्वागत करेंगे माने प्रदान मंत्री जी का माननिय मानव संसाधन विकास मंत्री शी प्रकाष जावरीकर जी पधार चुके है माननिय दॉक्टर सत्यपाल जी पधार चुके हम उनका हारती का भी नंदन करते है मिनिस्टर अव स्टेट इंतजार करते हुए उन पलों उन ख्षणों का इंतजार करते हुए जब वे अपने प्रिय प्रदान मंत्री के सम्मुख होंगे ट्रिय प्रिय यह प्तव करते है in a couple of minutes from now you would begin the unique interaction बाँणे जी आपका बदान करते हम झाल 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 देश का भविश्य आने वाली पीड़ी के हातों में है और देश के शीर्शस्थ नेता माननिय प्रधान मंत्री जब छात्रों के साथ विद्यार्थियों के साथ उनके शिक्षकों और अभिभावकों के साथ समवाज स्थापित करते हैं तुन एक नई उर्जा का जन्म होता है आज तालकटोरा इंडोर स्टेडियम में यहां दो हजार से अधिक चात्र शिक्षक और उनके अभिभावक मौजूद है 2,000 students, parents and teachers are gathered here at the Talkotora indoor stadium to interact with the Honorable Prime Minister This year, in the second edition of Pariksha Pe Charcha, not only students from India but also foreign students from different countries like Russia, Nigeria, Iran, Nepal, Doha, Kuwait, Saudi Arabia and Singapore would be taking part in this interaction The Prime Minister has always anchored its students स्वागत करते हैं मानिनिय प्रधान मंत्री श्रीन अरेंद्र मोदी जी का बहुत-बहुत स्वागत है मानिनिय आपका तंत्र को जन से जोडने वाले बच्चों को स्टूडन्स को अपने सानिद्य का आशिरवाद देने वाले नए भारत की विजय पता का विश्यु में लहराने वाले मानिनी प्रधान मंत्री जी का हम सब भृदय से अभी नदन करते हैं स्वागत करते हैं We extend a very warm welcome to Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji We also extend a hearty welcome to Honorable Minister of Human Resource Development Shri Prakash Javadikar ji यहां मौझूद सभी गर्णमाने अतिथियों का सम्मानिनिय महनुभावों का हम भृदय से अभी नदन करते हैं यहां उपस थे तथा देश विदेश से जोड़े students, teachers तथा parents का भी हम भृदय से अभी नदन करते हैं परिक्षा का pressure, exam का stress पहले लगता था कि यह geometry का triangle है जिसके तीन कोने है students, teachers और parents और यह उनका अपना domain है बस फिर परिवर्तन के सूर्योदय में सब कुछ बदल गया सोच भी, दशा भी, दिशा भी और देश भी खुद एक भी दिन चुट्टी न लेने वाले, जन जन की सुध हर दिन लेने वाले माननिये प्रधान मंत्री जी ने students के इस डर और इस दर्द को समझा और परिक्षा पर चर्चा के बच्चों की सोच बदली और आज तो parents, teachers भी शामिल हैं इस चर्चा में और वो भी देश से भी, विदेश से भी तो चलिए, पहले परिक्षा पर चर्चा 2018 और Ministry of Human Resource Development के द्वारा इस संबंध में लिए गए initiatives पर एक नजर डालते हैं छोटी सी फिल्म के द्वारा और फेर हम देखेंगे एक सांस्कृतिक प्रस्तुती जिसमें होंगे भारत के vibrant रंग, students, teachers और parents की मुस्करा हटो के संग, यही तो है बदले हुए इंडिया की नई उमंग और हाँ, एक बाद और, इसमें जो आप गीत सुनेंगे, वो इन teachers, parents ने खुद गाया है, दिव्यांग रीनी ने की बोड खुद अपने एक पैर की उगलियों से बजाया है तो पहले देखते हैं एक छोटी सी फिल्म सुबह की कच्ची धूब के साथ, हजारों छात्रों की चहरे पर एक नई उमंग खिली है बज़े है, एक खास अफसर, अपने देश के प्रधान मंतरी से मिलने का और उनके साथ आमने सामने बातचीत करने का महोदे मुझे लगता है कि अगले साल हम दोनों के बॉर्ट के परिक्षा है क्योंकि मेरे बार्वी के परिक्षा है और आपके लोकसवार चुनाओना तो क्या आपकी इस पे पूरी तियारी है या आप ठोड़े से नर्वस है यवसर है परीक्षा पे चर्चा का परीक्षा पे चर्चा एक खास चर्चा थी जिससे प्रेरित होकर मानव संसाधन विकास मंत्राले ने नई दिशाओं की ओर कदम बढ़ाए स्कूल बैक्स के वजन को कम करने के नियम बनाये गए और NCRT टेक्स बुक्स के कॉंटन्ट को कम किया गया है अगले साल CBSC की दस्वी की बोर्ट परीक्षाओं में छात्रों को मैट्स में दो अप्शन्स मिलेंगे शिक्षा को रोट लर्निंग से कम्पिटनसी बेस लर्निंग की ओर बढ़ाया जा रहा है सरकारी स्कूलों के लिए Library Grants और Spons Grants की शुरुवात की गई है बच्चों पर परीक्षा का तनाव कम हो उसके लिए दिक्षा के अंतरगत बच्चों को सीखने के लिए अच्छी ए सामगरी देने की शुरुवात की गई समय आ गया है कि शात्रों के अलावा शिक्षकों अभी भावकों को भी चर्चा में शामिल किया जाए समय आ गया है परीक्षा पे चर्चा सत्रु 2.0 का स्क्राइब के अच्छी एक संस्कृतिक प्रस्तुति मा मा देखो कितना अच्छा डांस कर रहे हैं मुझे भी डांस सीखना है नहीं बेटा तुम्हें पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए नहीं तो आई आई टी में एडमिशन कैसे होगा अरे उसे डांस सीखने दो इससे स्ट्रेस कम होगा और कॉंसेंट्रेशन भी बढ़ेगा क्या पता हो सकता है एक दिन ये फेमस टांसर बन जाए क्यां पता है झाल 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 इस बच्ची को देखो रिनी क्लास 11 में है इसके सामने कितनी कठिनाईया है लेकिन इसने हार नहीं मानी और हस्ते हस्ते हर एक्जाम का सामना कर रही है क्या हम और आप सारे पेरेंस, टीचर्ज और स्टूडन्स इनसे कुछ सीख सकते हैं? इस बच्ची को देखो इस बच्ची को रगश्ची पहलो, इस नहीं को रही है और है क्योदब का रही चया है आपकर मैमने क्योum यह कि दो में है झाल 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 पापा, मैम, सर, आप भी अगर हमारी तरह सिंगिंग, डांसिंग, पेंटिंग और बाकी अक्टिविटीज करेंगे, तो आपका भी स्ट्रेस कम होगा और उससे हमारा भी चलू ट्राई करते हैं, हो सकता है कुछ फायदा होगा मी डोलकर, डोलकर, डोलकर दर्या सराचा मी डोलकर, डोलकर, डोलकर दर्या सराचा खर बनावरी पंदराला कर दो ये जा मी डोलकर, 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 डोलकर दर्या सराचा वल्लवरे नखवा ओ वल्लवरे रामा एक चतुर नार बड़ी होशी यार अपने ही जाल में फसत जात हम असत जात अर एक चतुर नार बड़ी होशी यार बादल पे पाउ है या छूटा गाउ है अब तो भै चल पड़ी अपनी ये नाउ है बादल पे पाउ है या छूटा गाउ है अब तो भै चल पड़ी अपनी ये नाउ है अब तो भै चल पड़ी ये नाउ है अब तो बादल पेक ची माड़ी झाल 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 तो देखिए आपने नए भारत की नई एनरजी नई खुशी एक बास जोरदार ताल लियाए इन बच्चों के लिए बहुर बहुर धनेगाद बच्चों इतने सारे उत्सव हैं हमारे देश में अब एक उत्सव इसमें और जुड़ गया है और वो है परीक्षा का उत्सव और उसे सब मिलके सलिब्रेट करेंगे बच्चे भी पेरिंस भी और टीचर्स भी हम दक्ष लक्ष को पाने में हम दक्ष लक्ष को पाने में सक्षम है आगे जाने में हम दक्ष लक्ष को पाने में सक्षम है आगे जाने में साहस है सैयम सदाचार अपने हर ताने बाने में और अब हम निवेदन करते हैं माननी केंद्री मानोसंसादन विकास मंत्री शी प्रकास जावडेकर जी से की कृपया हम सब को संबोधित करें देश के लाडले हमारे सब के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी और देश के कोने-कोने से आई हुए सभी छात्र, छात्राए, पेरेंज और टीचर्स भी सब का स्वागत है और केवल आज हम यहां ताल कटोरा स्टेडियम में उपलब्ध नहीं है केवलू आज देश विदेश से, ओमान से, इरान से, रशिया से, नाइजेरिया से, सिंगापूर से भी छात्र, पेरेंज और टीचर्स जुड़ गया है उनका भी मैं स्वागत करता हूँ शायद ही दुनिया का कोई ऐसे प्रधान मंत्री होंगे जुनोंने चात्रों के जीवन में आने वाली और हर घर का जो बहुत महतोपूर्ण विशे होता है परिक्षा इस परिक्षा पे लोगों को दिल से बात की है लेकिन पिछले साल प्रधान मंत्री जी ने एक किताब लिखा था एक्जाम वारियर जो अब चौदा भाषा में अनुवादित है और इसकी लाखो प्रतिया चात्रों ने और पेरेंट्स ने और टीचर्स ने देखी है लेकिन वो उस पर एक जीता जाकता समवाद चात्रों के साथ पिछले साल यही किया गया था परिक्षा पे चर्चा इस साल परिक्षा पे चर्चा 2.0 दूसरा संस्करण उसमें पिछले बार 7 करोड लोग जुड़े थे इस बार 12-14 करोड लोग जूतेंगे यह हमें पूरा विश्वास है यह अद्भुत है चुनाओ का माहल है पिछले साल एक चात्र ने पूछा था कि सर आपकी आगली बार भी परिक्षा है तो आप कैसे करेंगे लेकिन प्रधान मंतरी जी यहां है इनको जोरदार तालियों से हम स्वागत करेंगे यह ऐसा सहज ही नहीं होता प्रधान मंतरी एक तडप से मन से पैशन से और प्रवरुती से भी एक अच्छे अध्यापक है हम कैबिनेट में है तो हमें भी वो जिस तरह से समझाते हैं कुछ नई चीजे करने के लिए प्रोधसान देते हैं वही तो इस देश का भाग्य है और इसलिए आज जो अभी बताया गया लर्निंग आउटकम्स हो अटल टिंकरिंग लैब्स हो या समग्र शिक्षा हो जिसके तहट पढ़े भारत, बढ़े भारत और खेले इंडिया, खेले इंडिया ये जो काम हो रहा है ये भी प्रधान मंत्री जी की कल्पना से और प्रेडा से हम कर रहे है और इसलिए हमारा जैसे प्रधान मंत्री जी का नारा है सब का साथ, सब का विकास हमारा भी नारा है सब को शिक्षा, अच्छी शिक्षा और उसके लिए हम काम कर रहे है और इसलिए मैं ज़्यादा समय न लेते हुए प्रधान मंत्री जी को आमंत्रन दूंगा लेकिन उसके पहले एक बार जोड़दार नारा लगाएंगे How is the josh? How is the josh? How is the josh? आईये प्रधान मंत्री जी आपका स्वागत है प्रधान मंत्री जी आपका स्वागत है गतवर्ष भी मुझे उन शात्रों को मिलने का मुका मिला था जो परिशा के लिए तैरी कर रहे थे इस बार भी मुझे मुझे मुका मिला है मैं सिक्षा विवाग का भारी हूँ कि मुझे आप लोगों के मिलने का मुका दिया आज खुशी की बात ये हैं कि करीब करीब हिंदुस्तान के सभी राज्यों के विद्यारत याज यहां मौझूद है एक प्रकार से लगू भारत मेरे सामने है लेकिन दूसरी इस प्रकार से भावी भारत भी मेरे सामने है आप लोगों से समवाद करने से पहले आज सुबह ही हमारे देश के पुर्वरक्षा मंत्री स्रिमान जोर्ज फरनाडी उनका नीधन हो गया वे एक जुजहारू नेता थे जन्बुभुमी कहीं कर्मुभुमी कहीं जन्पतिनी दित्व कहीं एक प्रकार चे पूरे भारत में रचे बसे थे वो आपातकाल में इमर्जन्सी में लोग तंत्र की स्थापना के लिए बहुत बड़ा संगर्श किया था वो ने लेकिन गत कई वर्षों से वो बिमार थे अनकॉंशियस थे सौनों तक बिस्तर पे रहे आज वो हमें छोड़ के चले गए बहादर पुरवक जोड साब को स्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ साथ्यों ये परिक्ष्या पे चर्चा पिछले बार और इस बार में अनुभव के आधार पर काफी बड़लाव आए है दुनिया के कई देशों से भी लोगों की मांग थी तो वो भी जूट रहे हैं उसी प्रकार से भारत के भी सभी राज्यों से प्रतनिदित्व हो वहां के भी ध्यार्द्वा से बात हो इसमें सीनियर स्टूटन्स भी हैं जूनियर स्टूटन्स भी हैं और ये बात अधूरी रहती है अगर इसमें अभीभावक न होते पैरेंट्स न होते पैरेंट्स न होते पैरेंट्स न होते अर उसलिए कोशिस है की गई है कि एक प्रकार से विद्यार्थे के जीवन में जो सीधे संपर्ग में आते हैं उन सब से समवाद करने का यावसर बने अभी जो एक अंदुरुत्य प्रस्तुत्य हुई मैं समझता हूं कि उसमें जो बाते बताई गई है उसके बात मेरे कोई भाषन की आवशक्ता नहीं है वो सारी बाते उसमें समाहित है अगर हम उसको ही आज का संदेश मान ले तो मेरे समेत यहां उपस्तित और देश में इस कारकम को देखने वाले हर किसी के लिए एक नया विस्वास पएदा करने वाला नई आशा पएदा करने वाला वो एक नुरत्य प्रस्थूती थी मैं उन सब को भ़़ बढ़ाई देता हूँ और उस पुरे कारकम में रीना ने जो कमाल दिखाई है दो हाथ नहीं एक पैर नहीं फिर भी जिन्दकी का जज़बा कुछ और है अभी हम देख रहे थे वीडियो पुराना उसमें भी मैंने बताए था कि यहां आप भूल जाएए कि आपके से समारों में बैठे हैं आप ऐसा ही मानिए कि आप अपने परिवार में बैठे हैं और परिवार में गप्प गोश्टी कर रहे हैं और अपना ही परिवार का कोई चीर परीज़ी चहरा हमसे गप्प मार रहा है अगर यह हलका भुलका बातामन रहेगा तो शायद मुझे भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मेरे लिए इकारेकं इर्फ किसी को उपदेश देने के लिए नहीं है comfortable नहीं मुझे अभी भावकों को कोई उपदेश देना है ने टीचर्स को कोई उपदेश देना है और नहीं विद्यार्थियों को देना है मैं यहाँ आपके बीच खुद को अपने जैसा आपके जैसा आपकी स्थिती मनस्थिती वाला कुछ पल मैं जीना चाहता हूँ जैसे आप जीते हैं है भीच ओar आईए शुरू करते हैं कहां से शुरू करेंगे Спॉ मनी पर एं इस वार स्टूढ्न्डश वी एं टीचर भी हैं और पेरेंट्स भी आंप Gulag焰 सभसर पहले रूबिया को कोलकता से न चाहते न बैद एक नमश्कार सर्थ, मैं रूली दर्पाइब आपिछ बाइलजी आट केंट्रिय विध्यालन आयायं जोका, कुलकता। My question to you, sir, is, as a teacher, what do you tell parents who consider exams as make or break situation for their children's future? Thank you, sir. As a teacher, what do we need to say to those parents who understand that they can either become a child's future or break or break? My question to you, my name is Rohit Sri, who is basically from Kerala, but is preparing for civil services in Delhi. Do you want to ask something to you? My name is Rohit Sri, I am Kerala. And I am also preparing for UPSC in Delhi. Mahoday, our parents and teachers have a lot of hope on our parents and teachers, which means that there is a lot of pressure on us. Mahoday, I think that your situation is something like ours. There are a few of you from the country. Pratham Mantri Ji, tell us, how do you deal with these expectations? And how do we deal with it? Thank you. Thank you, sir. Mahoday, are you familiar with me? How do you pray for them? You are from Kerala, but I am also speaking good Hindi. I am just speaking good Hindi. If you come to class with the many people, it is an awkward sale for a few days, when you go to class at 10th or 12th or 12th or 12th or if it is displayed in the final exam, someone has to listen to two or 10 times. सुनना पड़ता है, समझने आथा है, दोस्तों के साथ टेनी फोन पर बढ़ते हैं, चलो कंपुटर छोड़ो, कुछ पढ़ा ही करो, क्या कर रहे हो, ऐसे होता है ना, साथ बता ही है ना, दरसल परिक्षा का महत्व तो है, उसका इंकार नहीं कर सकते, और मैं यह तो नहीं कह सकता हूँ, अरे परवा मत करो यार, जो होगा सो होगा, देखा जाएगा, ऐसा तो नहीं कह सकता, लेकिन क्या ये परिच्छा जिन्दगी की परिच्छा है क्या कि उस क्लास की परिच्छा है अगर एक बार मन में ताय करें ये एक्जाम दस भी कख्षा की है ये एक्जाम बारे में कख्षा की है ये मेरी जिन्दगी का सोटी नहीं है अगर इतना से हम सोच लें तो हमारा जो भार है बोज है वो भी कम हो जाएगा और चायद उस एक काम के लिए हमारा फोकस बढ़ जाएगा अभी नहीं तो कभी नहीं यह जो कुछ कहते हैं न भई अब दस्वी में गया तो सब बेकार जिनकी पूरी ऐज़ा कुछ नहीं है परिक्षा के गलियारे से ही निकली हुई जिन्दगी होती ऐसा नहीं है उसके भार भी बड़ी दुनिया होती है कि बहुत पहले मैं एक कभीता पढ़ी थे उसमें बढ़िया वाक्य था उसमें लिखा था पूरी कभीता तो मुझे याद नहीं आज कुछ खिलोने के तूटने से बच्पन नहीं मरा करता है मैं समय तो उसमें बहुत बड़ा संदेश है कुछ खिलोने के तूटने से बच्पन नहीं मरा करता है एक आध एकजाम में कोछ इदर उदर हो जाए तो जिंदगी ठायर नहीं जाती है लेकिन जीवन में हर पल कसोटी होना बहुत जरूरी है कसोटी हमें कस्ती है कसोटी के से हम एक नई उर्जा प्राप्त करते हैं हमारा जो भीतर की जो उत्तम से उत्तम विधा है वो प्रगठ होने का आफसर होता है अगर हम अपने आप कसोटी के तराजू पर जोंकेंगे नहीं तो जिन्दगी में ठहराव आ जाएगा और ठहराव जिन्दगी नहीं हो सकती जिन्दगी का मतलब होता है गती जिन्दगी का मतलब होता है सपने जिन्दकी का मतलब ही होता है, जी जान से उसको हैचिव करने के लिए लगे रहना, वरना उस जिन्दकी का मतलब है, और दूसरी बात है, प्रेशर, कभी-कभी तो हम बालकों की मनस्तिती ऐसी होती है, कि एक अबस्था में हम पहुंच जाते हैं, कि मा, मम्मी, पपा कुछ भी बीnh कहता, यह मिरा बीगाड रहे हैं, मैं जो कर रहां सही है, इनको कुछ समझने हाती है, ऐसा होता है ना, यह कुछ समझते ही नहीं है, ऐसा होता है ना, पहले हम, खास करके, मैं स्टूडं से कहना चाहूंगा, थोर कि हम अपने माबाग जो कहते हैं, उसको इमिजे रियक्ट न करें गौर से सुने सुनते समय भी उनको लगना चाहिए कि आप एटेंटिव है आपको अच्छा लग रहा है बहुत चाव से सुन रहे हैं एक आध बार पूझे अरे मम्मा ये समझ निया है ज़र ये क्या क्या रहे है एक बार इतना कर लीजिए शाम होते होते मम्मा कहेगी कि बेटा सुबे मने बहुत कह दिया तुझे आपको मम्मा को सब जाना नहीं पड़ेगा वह आपने आप सब जाएगी इसलिए छोटी चीजे वहवार की होती है और फिर कभी जब मम्मा पपा अच्छे मूड में हो तो आप भी अपना दृष्टिकॉन कि मैंने बहुत सोचा आपने उस दिन कहा था ने मंडे को बहुत अच्छी बात बताई थी मैंने कोशिस भी की कम पढ़ गा मुझे बताई ने कैसे करूँ आपकी एक्जाम पूरी उनकी एक्जाब शुरूब गंटे भरूं को सबजी आएगा क्या जवाब थे इसका मतलब यह नहीं कि मैं मैं आपके माबाप का बोलती बन करना सिखाता हूँ आपको लेकिन कभी कभी न सुनने से टकराव पैदा होता है बाद में माबाप से आप आप देखिए एक मित्र भाव से आपका समवाद सुरू होगा वे आपके हेल्पिंग हैंड हो जाएंगे मेरी अभिभावा को से भी आग रहा है कि कहीं ऐता तो नहीं है कि आपने बच्वन में सूचा था डॉक्टर बनना है अब क्लर्क बन गए वो सारी से या बच्चों पटे रहे हो वो माबाप बीफल है जो अपने जीवन की अधूरी चीजें अपने बच्चों पर थोप करके उनसे करवानी की कोशिश करते हैं उन्होंने नहीं करना जो उसके भीतर जो पोटेंशल है जो सामर्त है उसको जानने पहचाने का प्रयास करना चाहिए अच्छा ऐसा नहीं है कि किसी माबाप को इसके लिए ट्रेनिंग की जरूत होती है आप आप आपने देखा होगा घर में एक छोटा बच्चा होता है वो उटकर के चलना सिखता है तो मा क्या करती है वो उड़ता है एक दो कदम करके घर जाता है तो डाड़ती है क्या कि ताली बजाती है कि ताली बजाती उस बच्चे को लगता है गिरना भुरा नहीं है उसने में हितने के आद है अब किसी मा को किसी प्रधान मंत्री लेक्चर दिया था क्या कि बच्चा गिर जाए तो ताली बजाना किसी किताब में पढ़ा था क्या लेकि उसको मालूम है कि बच्चे का होंसला बढ़ाना है फिर क्या करेगी तीन चार कदम चलना सिखेंगा तो म और बच्चे को भी करता है कि मैं जरा दोड़ करके ले आऊँ उसका होसला बुलंद करती है माबाप लेकिन ये सब ग्यान होने के बाद, बच्पन में सब किया होने के बाद भी एक स्थिती आने के बाद माप का मन हो जाता है, बस अब तो वो तयार हो गया मुझे कुछ करने की जरूद नहीं है, गल्ती वही से सुरू होती है, माबाप ने जीवन भर बच्चे को उसी रुप में देखना चाहिए, पुछ कारना चाहिए, तो सहीद करना चाहिए अगर गीर भी जाता है, तो होसला बुलंद करना चाहिए, उसको नीचे गीरता हुआ देख करके, उसको डांटे रहने से कोई परिवर्ट करना चाहिए जहां तक अपेक्षाओं का सवाल है, एक प्रकार से अपेक्षाएं अच्छी चीज है मैंने कहानों बालक को मा दूर रहकर के दोड़ाती है, वो अपेक्षा है कि तुम अब दस कंदम दोड़के मेरे पास आओ अपेक्षाँ आवशक होती है, अपेक्षाओं के कारान हमें भी कुछ जादा करने की इच्छा जटती है, अगर अपेक्षाएं नहीं होगी तो अब ठीक होने का मनी ने करता हो, ऐसा ही मुर्ति का इंतजार करना है, कितने ही बढ़िया से बढ़िया डॉक्टर ला दो, कितना ही बढ़िया से बढ़िया अस्पतार ला दीजिए, वो पेशन ठीक हो सकता है क्या, हो सकता है क्या, तो निराशा में की गर्त में डुबा हु समाज या व्यक्ति या परिवार कभी किसी का भाला कर सकता है और इसलिए आशा और अपेक्षा उर्द्व गती के लिए अनिवार्य होती है और मैं जिसे आपने प्रश्न पूछा क्यों आप आई-एस बनना चाहते हैं तो आपके मन में यह सवाल स्वाभाविक था यह बहुत यह सवाभाविक है किवी समाज में आपेक्षा हो निराःशा नहीं होनी चाहिए ओना चाहिए जोड़ो यार मोदी जी तो ऐसे ही है कुछ होने वाला नहीं चलो एला अपना क्या म करें जी नहीं वो कहता है मोदी जी आप है ओर इन्हीं होता है ये तो विश्वास है मैं तो चाहता हूँ लोग कहते हैं कि मोदी ने बहुत ऐस्पिरेशन्स जगा दिये मैं तो चाहता हूँ 700 क्रोर देश्वास जो कि 700 क्रोर ऐस्पिरेशन्स होने चाहिए उसको उजागर करना चाहिए देश तभी चलता है अपेक्षाओं के बोज में दबने नहीं चाहिए हमें अपेक्षाओं को पूरी करने के लिए अपने आपको सज्ज करना चाहिए चलिए नंबा हो गया जवाब आपका सर जम्मू से हमारे साथ जूड रहे हैं कृष्ण कुमार शर्मा जो की एक अभी भावक है इनकी एक परेशानी है जो वो आप से शेयर करना चाहते हैं मेरा नाम कृष्ण कुमार शर्मा है मैं रूप लगर जम्मू का लाने बाला हूँ आज कल बच्चों पर ही नहीं हम पेरेंस वर भी हमारे साथियों का दवाब होता है किसका बच्चा कितने अच्छे अंग लाता है इस टेंशन से बाहर कैसे निकला जाए दने बाद सर्थ अभान नी ऐसा ही एक सवाल है नौथ-East जानी इंफाल से पेवम नीला कुमारी ने पूछा है ये भी एक अभी भावक है अभी भावक के रूप में मेरे बच्चों के एक्जाम्स के वक्त मैं तनाव मुक्त कैसे रहूं ये टाइम्स नाओ के द्वारा भी बैंगलोर से एक सवाल पूछ रही है लावन्या ये एक स्टूदेंट है गुद मॉर्निग आम लावन्या आज चुदेंग इंसेंट मैरेस पॉबिक स्कूल क्वीन्स रोड बैंगलोर आम ए वीवर आफ ताइम्स नाओ मैं कुछिन इस तो आराइम्स प्राइम्स टीचर शी नरेंडर मोडी जी बॉर्निंग सर्व तोड़े मैं कुछिन इस वाव के द्वारा बनाएं गए दबाओ का डर मन से कैसे निकालें सर बच्चों और पेरेंस दोनों के ही तनाओ की बात हो रही हैं हम सब उत्सुक हैं आपका जवाब सुनने के लिए अभिभावा को के लिए मेरा यही आग्रह होगा कि आपके सपने भी होनी चाहिए अपेक्षाएं भी होनी चाहिए लेकिन प्रेसर से परिस्तिती बिगड़ जाती है जब भी आप बच्चे को कभी बहुत बढ़िया मानों खाना बनाया आपने वो अपने मन से खा रहा है लेकिन चूगी आपने अच्छा बनाया है आपको बहुत पसंद है फिर भी शकोड़ खाओ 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 तो घड़ा होकर चला जाता है होताएग नी होता है प्रेसर से रीयक्ष्ण आता है ऐसा न हो इसका हमने पूरा ध्यान रखना चाहिए लेकिन माबाप ऐसा क्यों करते है उसके पीछे एक मनुवज्यानी कारण है और मनोवग्यानी कारण यह है कि वे कभी-कभी अपने यार दोस्तों या फैमिली फंक्शन में या सोशल फंक्शन में जाते हैं तो अपने बच्चे का रिपोर्ट कार्ड अपना विजिटिंग कार्ड बना करके ले जाते हैं यह सबसे बड़ी समस्या की जड़ है कि उनको सोसाइटी में मेरा बेटा ये किया मेरे बेटे ने किया मेरे बेटे पस इसु के लेके गूमते रहते हैं और इसके लिए वो आपको घर में आकर के अचा आप ठीक ना करें तो घर में ढारते हैं मैं कैसे जाओंगा उसके शादी में, तू क्या रिजन्ट लाया है, उजे लगा को पुछेंगे, तो मैं क्या करूँगा, ऐसे ही करते हैं, याने आपका सफल था या फिपल था, उनके सोशल लाइप पर जैसे बढ़ा बढ़ा पहाण गिर जाता है, और उसके कारण वे हमेश कोशिस करते हैं, कि उनको समाज में एक स्थान बना रहे, इसलिए माबाप बच्चों पर ये प्रेसर डालने की आदत बन जाती है, इरादा नहीं है उनका, उनको साथ हमें अन्यायनी करना चोगी, लेकिन अगर वो भी सही तरीके से इसको करे, हकीकत में माबाप ने एक उमर के बाद बच्चे से नाता तोड़ दिया होता है, जब छोटा बालक होता है, तो वही माबाप उसकी गलतियों का वरनन बख भी अपने महमानों के बीच करते हैं, कल इसने ऐसा कर दिया, उसने पूरा दूद का बॉटल गिरा दिया, उसने कल उसका गरम चाह नी गलतियों का भी वरनन करते हैं, क्यों? उसकी एक्टिविटी को नोट करते हैं, हम अपने बच्चों के बाला कवस्था में उसकी हर पारिकी से देखते हैं, लेकिन साथ-ाट साल की उमर होने के बाद, हमें लगता ही नहीं है कि उसकी हर पारिकी को देखना चाहिए, अब उस शात-ार साल का हो रहा है तो तूटता चला जा रहा है वो तीन मेहने च्छे उतका था तब जितनी बारी के इसा अफजर करते थे जब तक वह वैस्क नहीं होता है तब तक आपको उसको अफजर करना चाहिए अफजर करने का मडलब नहीं है कि आपने सोचा है उतनी सहमें ढालना चाहिए देखते रहना चाहिए उसकी ताकत आपको ध्यान में आएगी अगर इतना सा कर ले तो यह जो प्रेशर का वाताउन बन जाता है उससे मुक्ति मिल जाएगी मानमी प्रधानमंत्री जी इस वक्त हमारे बीच में एक मा मौझूद है जो कि बेसिकली असाम से है पर दिल्ली में रहती है थोड़ा परेशान है और उनकी प्रॉबलम मुझे लगता है कि बहुत कॉमन प्रॉबलम है कुछ कहना चाहती है मधुमिता सेन गुपता आदर्यं प्रधानमंत्री जी Namaskar मेरा नम मधुमिता सेन गुपता है मेरा बिटा कक्षान अवि का चात्र है महोड यह पहले मेरा बिटा पढ़्हाई में बहुत अच्छा था टीचर्स एप्रिशेट करते थे लेकिन अभी कुछ समय से ओनलाइन गेम्स की तरफ उसका जुकाओ कुछ जादा ही भढ़ गया है जिसके कारण उसके परहाई पर फरक पर रहा है मैंने उसे बहुत समझाने की कोशिश की है लेकिन मुझे लगता है मैं असफल हूँ क्रिप्या मेरा मार्क दर्शन कीजिए कि मैं इस स्थिति को कैसे समालू धन्यवाद पारिनी क्रिप्या इस पर अपने विजार प्रकट करें यह पब जीवाला है क्या यह तो फ्रेंट लाइन वाला होगा यह समस्या भी है समाधान भी है हम यह चाहें कि हमारे बच्चे टक्नोलोजी से दूर चले जाएं फिर तो वो एक प्रकार से अपने साहरी जिंदिगी से प्रकार से पीछे की तरब जाना शुरू होगा और इसलिए उसको यह टक्नोलोजी के समन में प्रोचसाहित करना चाहिए लेकिन उस टक्नोलोजी का क्या उप्योग करता है क्या टक्नोलोजी उसको रोबोर्ट बना रही है क्या यह इंसान बना रही है अगर माबाब थोड़ी रूची लें कभी खाना खाते समें चर्चा करें टक्नोलोजी की कि बताई भई इन देनों क्या चल रहा है टक्नोलोजी के क्षेतर में क्या आया है किस परकार के नजने एप्स आये हैं तो तो बच्चे को लगेगा मैं जो कर रहा हूं मेरे माबाब हो सकता है मेरी मदद करेंगे तो पहला काम तो आप किसु को रोग रहे हैं मैं देख रहा हूं यहां करीब करीब हर एक के हाथ में मुबाइल फोन है कि हो सकता है कुछ लोग यहां प्रदान मंदिर के कारिकम में होंगे लेकिन कोशिश करते होंगे दोस्त को बताने के लिए मैं यहां बैठा हूँ इससे क्या होता है दीरे दीरे हम सिकूरते चले जा रहे हैं टेक्नलोजी हमें अगर सिकूर देती है हमें नेरो बना देती है हमारी सोच भी बड़ी नेरो बन जाती है तो शायद हमें जीवन को बहुत बड़ा नुक्षान हो गा टेक्नोलोजी का उप्योग हमारे expansion के लिए होना चाहिए मेरे विस्तार के लिए होना चाहिए मेरे सामर्थ हमें बढ़ोतरी के लिए होना चाहिए और इसके लिए टीचर्स ने भी बार बार इन विशों की चर्चा करते रहना चाहिए तब जा करके होगा अधरवाइब जैसे बच्चे खेल के मैदान में नहीं है कभी-कभी माबाप को लगता है पढ़ना बहुत अच्छा है लेकिन परिशा की दिनों के कुछ दिन पहले बिमार हो जाता है तो माबाप का पसीना चूट जाता है अरे भाई पहले उसको किताब पढ़ जाता है कई खेल के मैदान में भी तो बेजना था आप में से कभी सोचिए मैं कभी मेरा इए मेरी बच्चों के सामआथ मातचीत करने का मेरा इपिछले मुख्वंत्री साथ अब से लगातार कारकम चल रहा है अब रूप रूप उसका रंग बदलता चाल लेकिन मैं करता रहता हूं मैंने देखा है कि मैं कभी बच्चों को पूचता था कि कितने बच्चे हैं जिनका दिन में चार बार महनत करने के काण पसीना आया है शरीपे आप हरान हो जाएं कि गाओं के बच्चे भी कहते थे नहीं ऐसा तो नहीं होता है अब ऐसी कैसी जिंदिगी हसना खेलना खुले मैदान में यह जीवन का हिस्सा होना चाहिए और वो एक नई उर्जा देता है और इसलिए टेक्नोलोजी का सही उप्योग कैसे हो मैं स्वयम टेक्नोलोजी भाउत शक्तिशाली मानने वाला बेखती है मैं खुद इसका उप्योग आज भी जो मैं दुनिया के इतने देशों के साथ और देश के लोगों से बात करना उसका कारण टेक्नोलोजी का उप्योग है तो एक ही चीज कि ये दो अच्छे पहलू होते हैं एक किसी को बहुत सीमित कर देता है तो दूसरे को बहुत विस्तृत कर देता है आपकी ये चिंता सही है लेकिन आप उसके साथ बैठिए उसको कभी आप काम दीजिए कि मैंने सुना है कि नौर्थ इसमें एक ऐसा चावल पकाते हैं देखो बैठा टेक्नोलोजी में जरा ढून के मुझे बताओ कैसे बनता है वो चावल तो उसको लगे का हाँ मा मुझे टेक्नोलोजी की मदद से खुद को चावल पकाने का नागलेन की पद्दर ही का है वो सिखना चाहती है वो आप दोनों को जोडने का कारण बन सकती है और उसका भी मन टेक्नोलोजी से नई नई चीजे जानी जा सकती है जो जीवन में काम आ सकती है उस पर आप देरे देरे उसको ले जा सकते है आप कभी उसको पूच सकते हैं आज हमने सुना है कि स्पेश में ऐसा हुआ है या आज तो तुम देखो जराओं, साइकलोन आना है, तो तुम देखो जराओं, जराओं, खबर केसे देते हैं, तो वोही बच्चा उसमें काम करेगा, आप उसको धीरे-धीरे टेक्लोलोजी के सही उपियों की तरफ ले जाएए और उसको लगना चाहिए कि वो बच्चा विकास की द तो उस दिशान में हम सब प्रयास करें सर वंश अगरवाल फरीदाबाद से हैं यही पर इस वक्त मौझूद है इनका सवाल थोड़ा सा हटके है वंश नमस्कार सर सर मेरा नाम वंश अगरवाल है और मैं मानव रचना इंटरनाशनल स्कूल फरीदाबाद की कक्षा दसवी कचातर हूँ सर मेरा आपसे यह सवाल है कि हमें अपने लक्षे को निर्धारित कैसे करना चाहिए हमें अपने लक्षे को निर्धायत करने में कंजरवेटिव होना चाहिए या सदैव बड़ा लक्षे निर्धायत करना चाहिए इसमें आपका नुभव क्या कहता है धन्यवाद बारेनी इस पर हम सब को कुछ बता है मैं आप से एक सबाल पूछू जड़ा हाथ उपर करना ऐसा कितने लोग मानते है कि लक्ष बहुत छोटा होना चाहिए जड़ा हाथ उपर करें जो ये मानते है लक्ष बहुत छोटा होना चाहिए ऐसा कितने लोग है दो तिन लोग ही है जो मानते है लक्ष बहुत बड़ा होना चाहिए हम लोग गुजरात में हैं बच्पन से कहावत सुनते हैं निशान चुक माफ नहीं माफ निचू निशान तो माफ हो सकता है लेकिन अगर निशान नीचा रखते हैं तो उसके लिए कोई माफ ही नहीं हो सकते हैं कि जब लक्ष ताय करते हैं तो मेरा एक मत रहता है कि लक्ष ऐसा होना चाहिए जो पहुंच में हो लेकिन पकड में नहीं हो यानि लगता है भई मालिय मुझे हाँ छूडा है मैं कोशिश कर रहा हूं नहीं चोड़ नहीं है तो मैं पकड में नहीं है तो फिर नया लक्ष की प्रेणा उसी में से पैदा होगी और इसलिए लेकिन ऐसा भी नहीं हो कि हम कुछ नहीं करने के लिए बड़े बड़े लक्ष की बाते करते रहें मैंने कुछ बच्चे ऐसे देखे हैं कि ग्रेजुएशन के बाद पूछें कि क्या करते हो तो मैंने देखा तो वो कहते थे सीए कर रहा हो तो मैं हरान था इतने सारे लोग सीए कर रहे हैं क्या क्यों कर रहे हैं तो पता चला कि वो यह मैं कोई 20 साल पहले की बात कर रहा हूं कि यह सीए कर रहा हैं क्यों कर रहे हैं तो मैंने थोड़ा उनके परिवार इधर उदर बाते करते देखने मैंने पाया कि कुछ नहीं करता हूं यह जवाब बना भरी रहता है अब 20-22 साल के उमर हो गई है रिष्टे भी आते हैं तो माबाप क्या जवाब दे तो वो भी आसानी से कहते बेटा सीए कर रहा है अब यह लक्ष नहीं है जी यह तो एक प्रकार थे चालबाजी है अपने आपको सुरक्चित करने की हमें पहले अपने आपको भली भाती जानना चाहिए अपने तरीके से जानना चाहिए किसी के संदर्ब में नहीं अपने माबाब के सपनों के संदर्ब में नहीं अपने टीचर के संदर्ब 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 नहीं अपके प्रदान बंदरी के भाषन के संदर्ब में नहीं खुद के संदर्ब में मैंने जो ताई किया था पहले क तो तय करो, यहां नहीं रुकनाए, 5 कदम और जाना है, लक्ष अपने सामर्थ के साथ जुड़ा हुआ होना चाहिए, और अपने सपनों की ओर ले जाने वाला होना चाहिए, ऐसा नहोगा, कि सपने ही मरे पड़े हो, तो सामर्थ ही मरता चला जाता है, और ऐसी जिंदगी कभी नहीं होनी चाहिए और इसलिए मेरा मत रहेगा कि लक्ष साफ होने चाहिए लक्ष दो प्रकार के भी होते हैं एक अंतिम लक्षी प्राप्ति के लिए छोटे छोटे आपने देखा होगा कोई जो बड़ी पहाडी चरता है तो पहले छोटी-छोटी पहाडीों को लक्ष बना करके चरते-चरते उसको सिद्ध करके फिर अगली चोटी पे जाता है हमने भी कोशिज ही करनी चाहिए तब जाकर के मैं समझता हूँ कि हम लक्ष के साथ जीवन को चला सकते हैं और उस लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं और लक्ष अगर प्राप्त नहीं हुआ है तो हमने एक बार इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए देखना चाहिए अंदर कि मैंने अताय किया ता कहां कमी रही मेरी मेहनत में कमी रही मेरे प्लानिंग में कमी करे रही इन छोटे छोटे लक्ष का वेरिफिकेशन करते रहेंगे तो बड़े लक्ष तक जाने में कोई बड़ा हाथसा नहीं होगा आप उसको आसानी से करेक्ट करते जाएंगे पार करते जाएंगे तो लक्ष सिरफ होना इनप नहीं है, लक्ष पाने के रास्ते में आपका कितना कॉंसेंटेशन है, आप कितनी एनर्जी कितनी लगाते हैं, किस काम के लिए कितना समय लगाना चाहिए, कैसे लगाना चाहिए, इस पर अगर आप जागरत है, मुझे विश्वास है कि कोई लक्ष बेकार नहीं जाता है, वो लक्ष आपको भी सामर्थवान बनाता है. Sir, Tamil Nadu से एक छात्र नरेन अपने मन की बात आप से कहना चाहते हैं. Namaskar Sir, I am Narendran from Pollachy, Tamil Nadu. Sir, your ceaseless efforts to uplift our nation inspire all of us whenever we face impediments or setbacks, whether in exams, sports or any other competitive scenarios. What motivates you sir to be energetic and tirelessly enthusiastic in your 17 hours hectic work schedule? As students, how can we other to proper time management schedule in accomplishing our goals? Thank you sir. जब हमें exams या खेल या किसी प्रत्योगिता में असफलता मिलती है या मुश्किले आती हैं, तो आपके द्वारा राष्ट को लगातार उंचाईयों तक ले जाने के आपके प्रयास हमें हमेशा प्रेरणा देते हैं. सत्रह घंटों की आपकी व्यस्त दिन चर्या में आपको उर्जावान बनाए रखने और बिना थकान महसूस किये उत्साहित रखने में ऐसी क्या चीज़ें जो आपको हमेशा मोटिवेट करती हैं. हम अपने लक्षे को पाने के लिए प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट स्केजूल का पालन कैसे करें? मारेनी, क्रेपया, बताएं. आपने अपने परिवार में देखा होगा, आप कभी ठक जाते होंगे, आप कभी बोर हो जाते होंगे, आपका मन भी करता होगा, नई यारे कुछ और करें, लेकिन क्या कभी सोचा है? कि हमारी मां का भी तो शरीर होता है, उसको भी कभी ठकान लगती होगे, उसको भी कभी बिमारी आती होगे, उसको भी मन करता होगे, चलो आज सोजाएं, लेकिन वहर पल कितनी बिमार क्यों नहों हो, बच्चे का स्कूल से आने का समय होगा, तो हस्ते हुए चैरे के साथ, दरवाजय पर खड़ी रहती है अगर उसको कोई सहब पुछे के मा तरे में यह उर्जा कहां से आती है तुम दिन में 2400 गंटे आड़ गंटे कीचन में खड़ी रहती हो इधर दोरती हो टेलीफोन आया तो उसको उठा लेती हो गर की गंटी बजी तो दोर जाती हो महमान आया कि क्यों कि परिवार मेरा है सतस्य मेरे है मां के मन में भाव होता है मह नहीं करूझ तो कॉन करे हैं जब यह भाव पदा होजाता है अपने पन का तो फिर उर्जापने आप आती है ठकान कभी घर का धरवाजा नहीं देखती है मेरे लिए भी सवासो करोर देशवासी मेरा परिवार है और सवासो करोर देशवासी मेरे परिवार है तो मैं ठकान मैसूस नहीं करता हूँ हर पल मैं सोचता हूँ रात को जब बिस्थर पर जाता हूँ तो सुभे का सोच करके जाता हूँ दिन भर कितना किया नहीं किया बात की बात है कल सुबह नए उत्सास निकल पड़ूँगा ये सोच करके बिस्तत पे जाता हूँ और नए उमांग नए उर्जा के साथ आता हूँ जहां तक टाइम मेनेजमेंट का सवाल है आप अगर किसी से समय मांगे और वो ये कहें कि मैं बहुत बीजी हूँ मेरे पास इन दिनों समय नहीं है तो अब लिख के रखिये वो जूट बोलता है मर्डब उसको समय का उप्योग आता नहीं है ऐसा कभी नहीं हो सकता है अगर आप अपने समय के समन्द में जागरूप हो आप पैसे बहुत कम लोग होंगे जिनोंने सचमुच में अपने 24 गंटे की दिन चरिया का एट लिस्ट वन विक का एनालिसिस किया होगा बहुत कम होगे आप एक काम करजी बीते हुए एक सब्ता में आप सुभे से साम तक अपना याद करके लिखो समय का क्या उप्योग किया तो आपको इपता नहीं होगा कि मैंने ये काम क्यों किया है मैं तो बिखार में समय पिगार दिया देखो मैं तो यह खाली बठा था मैं तो एसे ही बाते कर रहा था मैं इसे वो चीज को देखता देखा करता था आप तुरं सोचेंगे नहीं ये छे चीज़े कम करों ये समय निकलेगा यहाँ उप्योग करूगगा टाइम मेनेजमेंट ये हमारे अपने बात, अपने हाथ की बात होती है, हम इसको बड़ी आसानी से कर सकते हैं, और इसके लिए कोई बड़े MBA, बहुत बड़ी कोई अक्सपड की किताब पढ़ना कोई जरूरी निये जी, आप सिंपली अपने हाँ घर काम के लिए आने वाली म घरों में काम लेते हैं, और उनको पता होता है, कि इनके घर में साथ बजे बरतन साप करता है, उनके घर में नव बजे बरतन साप करना होता है, उनके घर में गयरा बजे कपड़े दोने होते हैं, उनके घर में बारा बजे कीचन, में जाना, आप देखेंगे, साइकल होगी स्कूटी होगी ट्राफिक का सारा हिसाब किताब होगा लेकिन बिलकुल टाइम मैनेजमेंट उनका परफेक्ट होगा वो तीन चार बजे तक जितने परिवारों में सेवा करती है या करता है वो बिलकुल परफेक्ट टाइम मैनेजमेंट से करते हैं करते हैं हमने अबसुर नह देखी नहीं है क्लास देखा नहीं है लेकि उसको भी समझ है कि मेरे समय को मैं ऐसे बांटू और आपने देखा होगा किसी घर में अगर नाने में देर हुई है कपड़े धोने बाकी है तो कह देती है कि ठीक है रखे रखो कल साथ में दोओंगे आज नहीं दोओंगी मेरा समयता है होता है कि नहीं होता है आपने अफजोरी नहीं किया है यहीं गड़बड है आप अफजोर कीजिए जो सफल लोग होते हैं जो बिल्कुल हस्ते खेलते काम कर रहे हैं उनको समय का कोई दबाव नहीं होता है कभी ट्रेन दोड़त पगड़ने के लिए भागते नहीं है कभी इसको लंच मोग कभी भूल जाते हैं कभी चश्मा भूल जाते हैं कि किताब कुछ नहीं होता है सब परफेक्ट चलता है क्यों उन्होंने अपने समय की कीमत समझी है टाइम इज मनी टाइम इज मनी हम सुनते आए हैं लेकिन उसी को सबसे ज़्यादा बरबाद करने का हमारा स्वभाव है हम तै करे कुछ रह जाए तो रह जाए समय बरबाद नहीं होन दूँगा उसी समय में से 24 गंटे मेरे पाद भी है 24 गंटे आपके पाद भी है इश्वर ने इसमें सामाजिक न्याई व्यवस्ता की हुई है अमीर से अमीर को भी 24 गंटे हैं गरीब से गरीब को भी 24 गंटे हैं और इसलिए उसका सरवाधिक अच्छा उपयोग करने की आदत आसानी से बनाई जा सकती है सर पठान कोट से एक स्टूदेंट जुड रहे हैं नाम है अमिद चौहान नमस्का सर मैसल्फ अमिद चौहान आज साइंस गर्जुड चुड चुड रहे हैं और इंट्रेस्ट की तरह ले तनाओ की तरह नहीं मैंने एक्जाम के स्ट्रेस से ही संबंधित सवाल पूछा है सुरप्रीट देगॉल ने काथमांडू से ये एक स्टूदेंट है ये एक स्टूदेंट है ये एक स्टूदेंट है हम प्रात्मिक कक्षाओं से ही एक्जामिनेशन शब टर्म के साथ जीना शुरू करते हैं ये हमारे व्यक्तित्व का हिस्सा बन जाता है मानिनी क्या आप सोचते हैं कि एक्जाम व्यक्तित्व को निखारती है या फिर एक्जाम हमारे व्यक्तित्व के पूर्न विकास में रुकावट है बायनीक रिप्या इन दोनों ही सवालों के बारे में हम सब को कुछ बताएं किस प्रकार से उसकी तरब देखते हैं किस प्रकार से उसके साथ डील करते हैं उस पर डिपेंड करता है और मेरा तो सिदान्द है कि कसोटी कस्ती है कि कसोटी कोसने के लिए नहीं होती है लोग कसोटी कोई कोसते है अच्छुली अगर हम अब मान दीजे किसी को अलेंपिक खेलने के लिए जाना है अगर वो तहसिल में खेला नहीं है डिस्टिक में खेला नहीं है स्टेट में खेला और वो ओलिम्पिक के सपने देखेगा तो कहा थे होगा भई उसको हर पल कसोटी में खसना पड़ेगा इसलिए हम एक्जाम को कसोटी को एक अवसर माने यह अपर्चुनिटी है अगर हम इसको अपर्चुनिटी मानेंगे तो आपको इसका आनन्द आएगा और जब चुनवती होती है तो एक इश्वर एक हर व्यक्ति के अंदर एक एक्स्ट्रा ओडिनेरी ताकत दी होती है अब देखिए आप नॉर्मल आवाज में कभी बात करते हैं लेकिन बीड में किसी को बुलाना है तो एक ऐसी अनरजी आपके अंदर आपको तो नहीं जोर से जिसे आर्मी का कोई अफसर की भी आवाज निकले इतनी बड़ी आवाज निकलती आपकी बले एक पल के लिए निकलेगी लिकिन उर्जा अंदर पड़ी है एक समय था ऑपर्चुनिटी आई आपकी उर्जा वहर आई आपके अंदर बहुत कुछ पड़ा होता है आपने अचित में इसा बाक्य निकलता होगा जो कभी आपने भी सोचा नहीं होगा इसका मतलब यह हुआ कि आपके भीतर परमात्मा ने बहुत सामर्थ रखा हुआ है लेकिन उस सामर्थियों को परखने के लिए आपका अपना कोई मिकैनिजम नहीं है तो यह एक्जाम वो आपको देती हैं आपके अपने सामर्थ रखने के लिए दूसरा हम एकजाम के लिए जिंदगी न जीए हम खुद के लिए जिन्दगी जीते हैं हमें लगता है है कि knowledge होना चाहिए अगर knowledge acquire करना शुरू करें तो आप देख लिजिए MARS अपने आप follow करें गापका पीषा करते ही करते आपके दर्वाय कृए लेकिन कमार्ण के भागते हम मार्सके बागते हैं जिन्दगी पीछे शुर्ड जाती हम जिन्दगी से जुरता है आपके दोड़ करके आएंगे मार्स खुद आपको गले लगाने के लिए आपके पीछे दोड़ेंगे और इसलिए इसको देखने का तरीका यह अगर आपका साफ सुत्रा होगा तो मुझे विश्वास है कि एक्जाम कभी भी कभी भी बोज नहीं लगेगी सच मुझ मैं तो ए आपसर आया है चलो वहां मजा आया गया खेद देखता हूं क्या करता हूं यह मूड चाहिए मानने प्रदानमंत्री जी अलिगर्ड मुस्लिम युनिवर्सिटी से मुहमद सलीम एक स्टूड़न्ट है जो आपसे कुछ पूछना चाहते हैं नमस्कार सर मेरा नाम मुहमद सलीम है मैं अलिगर्ड मुस्लिम विसद्विद्याले में बिये एललबी प्रदम वर्स का चाहतर हूं मैं सोचता हूं बरामी कच्छा पास करने के बाद चातरों के मन में सबसे बड़ा फुनिया होता है कि करियर्ड का चुनाओ कैसे करें इसरी परकार दसमी कच्छा पास करने के बाद चातरों के मन में ये परस्थन उटता है कि कौन सी स्टूनाओ करें पैरेंट, बच्चों की रूची को ना समझते हुए उन्हें साइन्स स्ट्रीम में जाने के लिए बात दिखरते हैं कि रुपया हमें इस विशेये पर हमारा मार्ग दस्म करें धन्यवाद और अब बनारस हिंदु युनिवर्सिटी से शांभवी शुक्ला जोगी एक जात्रा है अब बनारस हिंदु नमश्कार सर शांभवी शुक्ला शुटेंट ऑफ बीए थर्ड एर वसंता कोलेज राजगाट बहु वारानसी सब्सक्राइब इस दाइम इस दाइम पर देपरेशन आप मास्टर्स एंटर्स एंग्जाम सो सर प्लीज गाइड मी फोर अक्वाइरिंग बेटर जोब और करियर अपॉर्चुनिटीज थाइंक यू वेरी मश्क्राइब इस दाइम की तयारी कर रही हूँ हम बैचलर स्टूडन्स की जिंदिगी का ये एक नया दौर है बेहतर नौकरी तथा कोर्स को पाने में आने वाले चिनोधियों के बारे में कृपिया हमारा मार्ग दर्शन करें अधान मंत्री जी मेरा आपसे ये सवाल है कि जैसे हर बच्चे का अप्टिटूड अलग-अलग होता है कुछ लोग लिख सकते हैं कुछ लोग गाना गा सकता हैं कुछ लोग डांस कर सकते हIndggak Only ज़रूरी नहीं है कि वह लोग मैंज कर सके साइंस कर सके जो हमारे देश में बहुत बड़ी बात बात मानिः जाती है sauce करे न तो हमने माभाب को ये कैसे समझाये कि अगर हम नहीं और यह कोई ऐसा बहुत बड़ा बात नहीं है कि हम किसी एक चीज में अच्छे ना हूँ पारनीक रिपिया इस बारे में हम सब को प्रेरिना दें आपकी चिंता बहुत स्वाभाविक है कि बच्चों को प्रॉपर गार्ड़न्स नहीं मिलता है ऐसे समय एक सही मारदर्सन मिलन सबताए बटने या कि और नहीं बलता है लोग अपने अपने हैं अनुभों की बाते बताते रहते हैं माँ एक सुझाव देगी तो पिताजी दूसरा सुझाव देगे तो ठीस बातेंगे तो महले के दोस्त रॉस्ता और चोथा सुझाव देंगे और हम कंफुज हो जादे हैं कि अपने विशे में पता है क्या है मेरा अपना पैशन क्या है मेरी रूची किसम है और मैं मेरी रूची के अनुसार इसके पहले कुछ कर पाया हूं क्या मेरे सपने क्या है वो बात की बात है पहले मेरा passion क्या है और उसके बाद आप माँबाप को भी convince कर सकते देखिए आठवी कक्षा में मैंने इसमें ऐसा किया था मेरे teacher मुझे बता रहे थे उस समय तहसिल के अंदर जब competition था तो मैं गया था मैं यह करके आया था मुझे लगता है कि मेरे भीतर यह ताकत है कभी हमने अपने teacher जिसके परती हमारा लगाओ हो उनके साथ बाते करनी चाहिए इस हम आप मुझे चार साल से पढ़ा रहे हो मुझे देखते हो आपको क्या लगता है कि मुझे क्या करना चाहिए और ऐसा नहीं कि teacher समय नहीं तो अगर कोई विद्यार्थी teacher के प्रती आत्मिय भाव से जूडता है तो इस teacher को भी लगता है हाँ इस विद्यार्थी कि मैं समय दूँ उसको उसको गाइड करो उसको भी लगता है लेकिन जादा confusion इस बात का नहीं होता है कि कोई आपको क्या कहता है माबाब क्या कहते है आप खुद confused है यह समझ्या है confused इसलिए है क्योंकि आपको पता नहीं है कि आपको क्या है मुझे पराबर याद है मैं बहुत साल पहले बडोधा में MS University के Hostels पे जाय करता था, स्टूडन्से परिचे करने के लिए, ये कोई मैं 77, 78, 79 के कालखेन की बात कर रहा हूँ, तो उन से मिलता था, बैठता था, बात करता था, तो मैं झ से उनको जो पुछता था तक है, अपर कमान में इरादा क्या है, क्या सोचते है, तो चाहतातर बच्चे जवाब देता थे, एक बार ग्रेजुट हो जाओ, ऑगे का पता ही झाओ, एक बार ग्रेजुएट हो जाओ एक बार में पूछ रहा था तो एक बच्चा वाँ गुजरात की बाहर का था वह पढ़ता था उस ले कहा I want to rule मैं रहा था था भूले मैं तो I want to rule तो मुझे राजनीती में जाना चाहते हो क्या नहीं बोले राजनीती में नहीं जाना है वह दो मुझे बाबू बनना है बाबू ही तो बोले सासन करते हैं राजनीता तो बोले आते हैं जाते हैं मुझे इस मैं ये चानीच साल पहली की घट इसले सुना रहा हूं उस बच्चे को इतने क्लेरिटी थी कि मुझे क्या करना है और बाद में मैंने ज़रा जानकारी तो मैंने सुना कि वो ऐसे गवर्मेंट शिस्टिम में चला गया और अच्छी पोजिशन पर वो पहुंचा था उसके जो दोस्त लोग ते उनसे मैंने सुन कि मेरा कन्विक्शन में मेरा विस्वास होना चाहिए एंड करेक्टर टु एक्ट उसके अनुसार काम करने वाला मेरा जजबा मेरा शरी मेरा मान मेरे बुत्ती मेरी समय यह अगर हम डेवलप करें तो हम आशानी सुच दिशा में जा रहे हैं साइंस मैज उसका अपना का महत्वन है यह जो हमारे देश पर सोच बनी है वो ठीक नहीं है साइंस और मैज में हमारे महत्वन होने के बावजुद भी जितनी मात्रा में वहां लोग जाने चाहिए नहीं जाते हैं चिंता कभी से और उसका कानन है कि प्राणभी कान में उसको उस प्रकार का जो मोटि जो को डेवलप किया तो बहुत आगे निकल जाते हैं कुछ लोग है ठीक है भाई ग्रेजुएट के कारखने में चले जाएंगे उदर से कारखने से निकलते जाएंगे यही चलता रहता है और इसलिए आपकी चिंता बहुत स्वाभाविक है मेरी सला यही रहेगी कि आप द जजमेंट गलत हो लेकिन अखर खुल कर के बात करोगे तो शायद आपको सही मारदर सन आपके अगल बगल के लोगों से मिलेगा Sir, Moscow से एक student है जो अपने मन की बात आपसे कहना चाहती है नाम है Zenith Good morning, sir. My name is Jenny Jacinta Arang of class 9 from Kendir Vidyalaya, Moscow. You had given many suggestions to our parents last year. This resulted in the change of attitude of my parents and now I've been interacting with them about my tensions of examination, fear of failure, etc. Their smile with a statement, you can do it, makes me much more motivated. I'm really very thankful to you, sir. Pichli saal, aapne humare parents ko bohut achche achche salah di thi. Iska natijah yeh hua ki unka nazariya hi badal gaya. Ab mein aapne parents se, meri exam, tathah asaphalta ka dar, in sabke baare mein baatcheet kerti hoon. Unka muskara ke yeh kehna, you can do it, yarni tum kar sakti ho, muche aur bhi zyadha prerina se bhar deetah hai. Iske liye aapka bohut bohut dhanye baad. Marni, is bishay mein kuch kahein. Aapne kredit mujhe de di, darasal kredit aapke maabab ko jatii hai. Kyunki unho ne, Sahi baat ko pakda, Aapne pukadne ke baad, Aapne purani jobhi habit thi ya ego ta, Usko chhoď karke, Naye tariqe se unho ne, Soschne ka vichar kiya. Ae baat saaf hai, Ki abhi bhaawakon ka, Sakaratma kraviyya, Bacche ki jindgi ki eek bhaut bada taqat ben jata hai. Teachers ka bhi, Aapne dhekha hooga, Kuchh teachers aise hootetek joh, Tien-čear bachyo ke pachy, Unka laga hoota hai. Wohh sawwal puchhenge, Toh uske baat karengge. Koji aaya sawwal puchhna hai, Toh woh hat houta atai, Toh ushi ko kahenge, Acha bholo. Unko paana lagta hai, Unko lagta hai, Wohh turenn thik kan ljeta hai. Ar uske khanon, Klaanske baaki bachyo ke man me, Us teacher ke pati bhi, Aabhau payda hona shudruo ho jatai. Eek joh samyak dhrshri ka abhau hoota hai, Uska parinam hoota hai. Usi paakar se maabhaap bhi, Kabhi apne, Yar dhustho kyaan ghe ho, Ghe ho toh aapne dhekha hooga, Ki pata chalye ghaa, Inka bheita nye kya, Toh usko bulaengge, Sun, Dekh, Isne kya kia. Yarni, Pachyis loogon ki bharib shabhaap hai, Vristy daro ke bich me, Maabhaap, Usko mohin srikhana sa atai hai, Dekh, Yeh mohan bhai ki bheita nye kya kiya, Dekh, Tuh hai joh kuch karta nahi hai, Ho gaya maabla khatam, Aar aise yandrat karib sab ko hoti hai, Aap dhar me bhi jau ghe, Toh sunayengge, Kye dhekho, Maama ka bheita kya na aaghe nikal gaya, Tum kuch soo, Chau, Ko bura lakta hai, Saat ko kooshte rahoge, Toh bachcha, Saat se, Chalis ki aur chala jayega, Saat ke, Sattar ke aur nahi jayega, Aar ye, Eek environment bhoot awashak hai, Hum kooshte rahengge, Hum usko nneecha dhkhaate jayengge, Bachcha ko, Toh hum usko kabhi bhi taakatwar nahi bana saakte hai, Aagher mujhe koji chhoti bhi baat, Kishi apsar ko kehani hai, Toh alag se kabhi mil jayet, Toh bataata ho, Kye dhekho yaar, Iska ka kaisa karengge, Lekin samho me jab miltah ho, Baya jean saun ki taarif karta ho, Jean sa kata ho, Aagher woh taarif jyuthi nahi hooti hai, Unhohne bhi apne saamayi ki, Jobhi shakti hai, Anubhavye, Pura nichor diya hoota hai, Thik hai, Pradhan Mantri ki apeksa kehanazah, Dho kadam pichhe raha gaya hooga, Lekin uske karan, Uski mehanat bhekar nahi hai jy, Team spirit ke liye, Ye gund bhoot awashak hootate hai, Mera bhi aapse agrar hai gha, Aap apnei tulna, Aapne purane record se kiji je, Aap competition, Aapne record se kiji je, Aap apne record break kiji je, Aap agar khud ke record break karenge, Aapne badlaa bhoot jaururi hai, Aagar yeh, Aapne kar liya, Toh maan ni maantah hoon, Kishi tanaav se, Aapko gujarna padeega, Aagla sawaal, Teheran se hai, Maananiya student, Jepreed Singh ka kehna hai, Kuskar sir, Mera naam, Jepreed Singh shahapuri hai, Mena kendra vidalya teheran, Ambacy of India school mein padhta hoon, Mena teheran, Airan se bhol raha hoon, Sir, Mera aapseg sawaal hai, Seekte sameh taarif mile, Toh seekhne me zahada man lagta hai, Toh humare parents, Aar teachers, Yeh sab kyo nahi apnaate, Klas mein, Do-Tin bacho ko chhod ke, Baki bacho ke accha karne per bhi, Unhnei tarif nahi milti, Toh sir, Kya aapke saath bhi aisa hota tha, Dhania waant, Dhania waant, Maanani, Kripia, Is baare mei batayen, Ham sab utsukhi, Kya unka sawaal kya tha, Bura samir, Kya sawaal tha unka? Bacchei loog joh hai, Woh school mein unko tarif milti hai, Aar kuch baccheon ko nahi milti hai, Toh aisa nahi hona chahehiye, Teachers bhi, Or parents bhi? Kya unka sawaal unka samar nahi paaya ho, Tini shayid wo je kehna chahate hai ki, Kya skhool mein ya ghar mein, Kuch bachcheon ko to bada protha saan miltah hai, Lega kuch ko nahi miltah hai, Yehidhana? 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 Tab-tak mujhe, Mere kiyayi huye ka anand aata nahi hai, Jiske bhi, Jiske bhi ter anand me vishwas hotah hai, Woh taaliyo ki gungji kitni bhaji, Kitni bhaji, kitni nahi bhaji, Iski parwaan hi karta hai, Jiske bhi, Usko bhi svaas hotah hai, Aar mahi maanthah ho, Ki sabse pahalye, Yeh baqi čiujo ke upraan, Aapke bhi ter, Aapne aap par, Woh vishwas hona chahehiye, Ki koji sara, Sala, Yannay koji hume sara ya na sara hai, Koji puchka raya ya na puchka raya, Hemare liyo koi acha karay ya na karay, Lekin, Maikud, Ekshti aysa pada karunga, Ki kabhi ne kabhi Mere teacher ko mujhe notice karna padeega, Unkoo challenge karna hai, Man mein rakhna hai, Mä unkoo jitke rahaun ga, Aar ek bara apne unkoo jitna taay kar liya, Tad, dheke bachche mein taakad hoti, Tien mehenne me teacher ko jit nye ga, Eek or vishe bhi, Which me eek sawaal aya ta, Mere minne me vichar aya, Dekhi kabhi kabhar kya hota hai, Kya kabhi bachche ke jenhmadin par, Shubhkaamna hai dhenne aya ho, Woh, Teecher ka amman kya kare gha, Bata ye, Uus ko lage gha, Kya kabhi, Ye, Ye bachcha tuna nye mujhe sop diya hai, Mere jimewaari hai, Lekin, Abhi bhaavak ka, Ye roli nahi raha hai, Teecher ko, Na koi apne ghar bula ta hai, Na ma baap, Ham jatay hai, To koi jatay hai, Bacche na ake ke kehe diya ho, Kya teacher nye mujhe daata, Bas ho gaya, Ma baap, Saat kya, Jude ka, Baccha kya kya kera raha hai, Kya nye kera raha hai, Oor koi musibat ki bimari ro raha hai, Kya hai, Bhaanye bhaji kera raha hai, Kuch nai, Kya samad te ho, Mä RTI keraun ga, Mä FIR lakpaun ga, Bhaanye bhaap hootate hai, Jou apne bachche me, Koi kami mishos nai kata hai, Kami nhi kata hai, Aar uske karen, Apna to saai dhil ko, Samal jata hooga, Lekin bachche ki jind ki, Ege samasya paata ho jata hai, Acha hai, Teacher, Management, Student, And parents, In chatusk ka, Ege mail hoona chahiye, Interconnected hoona chahiye, Woha aapne aapne, Tarikis se, Charao kone me, Alag kama karenge, Nahi hooga, Yeh vivaasttah, Sahaj rup se, Vixit ho sakti hai, Aar uska, Paranam bhi, Milti hai, Aar mahi maantta hoon, Kya hum, Lohgong ki, Košishish nai ni chahiye, Kya jind, Sikshakau ke pats, Ham pardate hai, Unke parti, Pure pariwaar ka, Ek, Aadarvav paata, Woh, Teacher ke pats, Jitna bhi gyan hai, Woh, Aapke liye, Woh, Nichod de ga, Aap dekhra, Special attention karega, Marani, Kuvayet se, Ek chhatra hi hai, Sara Sadaf, Woh, Aapne man ki baat, Aapse, Share karna chahti hai, Good morning sir, I am Sara Sadaf, From the Indian Community School, Kuwait, I am originally from Hyderabad, India, As a student of class 12, I have been observing a mismatch between the questions asked in the examination and the objective with which we are being taught. Our teachers often say that we have to emerge as good human beings, but our exam papers do not reflect this concern, so I have a suggestion for our education system. Examination needs to be linked with our broader aim of education, and every student, parent, teacher, and the board examiner must be aware of this. Thank you sir. I am a class 12th student who, should everyone be prepared. Manonini, to this matter, we should know about you all about your thoughts? Look, all the things in the mind of education are in the mind of education. जोड़ती गई है नए नए तरीके जोड़ते गए हैं लेकिन कठिनाई तब होती है हमने कि सिख्षा को जिंदगी से काट करके एक्जाम से जोड़ दिया है और उसी का परणाम है हमको लगता है कि स्कूल में जो बताया गया अब जैसे मान लिजिए स्कूल के अंदर अपने देखा होगा कहीं पर टूरिस प्लेस पर आप जाएंगे तो पांचवी छटी सात्वी कक्षा के बच्चे अगर वहां टूरिस की रुप में कहीं स्कूल बस आया है और टीचर ने बताया कि ऐसे चलना है तो सभी बच्चे ऐसे ही चलेंगे ऐसा होता ह है ना हाथ पीशे बांद करके पूरा टूर देखेंगे टूर प्रोग्रेम ऐसे करते ने अब यह सिख्षा में नहीं है लेकिन यह उसने जो सिखाया क्या वो जिंदगी से जुड़ा हुआ विशे नहीं है क्या डिसिप्लिक मतलब यह मैंनी कहता हूँ पर आत पहराद पहर वो सिलेबस का तो ग्याम देता है लेकिन यह चीज जिंदगी में कैसे काम आती है वो नहीं बताता है हाकिकत यह है कि सिख्षा के हर पहलू को जिंदगी के साथ रेलेवेंट करके पेश करना यह टीचर्स को हभी होनी चाहिए उसको आता हूँ मैं छोटा सा बताता हूँ मै मैं पड़ार एक टीचर थे मैं सरकारी स्कूल में पड़ा था गवर्मेंट प्राइमरी स्कूल में और मेरा जो गाउं था वो गायकवारी स्टेट था तो गायकवार राजा की विश्यस्ता थी जहां भी उनका राज होता था वहां प्राइमरी स्कूल होती थी बच्चियों एंके सीख्षा अंपल्सरी होती थी uplove vocês hodate होती थी चुछ अवाब होता है लाइब्रेरी होती अंसे कुछ अंके विशेस्थाइड दियू जहां जहां उनकी राज होती थी इतनी चीजह होती तो मेरे गाओं वे अभेवी उनकी एक स्कूल थी तो सरकारी स्कूल थी मैं उसके पढ़ता था हमारेक टीचर की विश्यस्ता थी वह कय कहते थे हम सभी स्टूड़न को कहते थे कि चलो तुम पांच खड़े हो जाओं तुम कल घर से तुम पांच मुंग के दाने लाओंगे तुम साथ मुंग के दाने लाओंगे तुम नव मुंग के दाने लाओंगे दुसरे को कहते थे तुम तीन चने के दाने लाओंगे पांच बंद्स, और चावल के दाने लाओ गै कि अन्नके कुछ दाने, जाता ने सोड़े ले क्या जद खा़ता था याद रखता है कि मुझे पांचे दाने ले जाने तो घर में किसको मुण कहते हैं"; तुछ भरता है मिस को कते बच्पन की बात आता था, फिर, फिर टीचर क्या करते थे, सारी चीजों को मिक्स कर देते थे, फिर बच्चों को कहते थे, अच्छा भाई, फाँ बच्चे आगा ओ, इसमें से एक को कहें कि चना, फाँच चना नुकर तुसको अरिद्बटिक आ गया, चना पहचान गया, जी पढ़ाने का उनका अपना तरीका था अब बात चोटी है लेकिन जिन्दगी से कैसी जोड़ देते थे मतलब की सिक्षा में सब नहीं ऐसा है नहीं है होता सब है गीत होता है संगीत होता है संबेद्दाई होती है सपने होते हैं सब होता है लेकिन हमने अपने आपको परिवार आपने आप देखिये खुद की जिन्द की बढ़ लेगी परिशर की बढ़ लेगी सर मॉली सिंग है जो यहाँ पर इस वक्त मवजूद है हमारे बीच में यह आगरा की है और पढ़ती है कुछ पूछना चाहती है नमश्कार आदर्णिय प्रधानमंत्री जी मैं हूँ मॉली सिंग ठाकोर तेट सिंग डिगली कॉलेज आगरा से और मेरा सवाल आपसे यह है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स घर से दूर रहकर पढ़ाई करते हैं वो नई जगह पर जल्दी अड़ाप्ट नहीं हो पाते अज़स्ट नहीं हो पाते कई सारे स्टूडेंट्स को होम सिखनेस और डिप्रेशन का सामना करना पड़ता है तो वो कैसे इस सिचुएशन को हैंडल करें और कैसे उनके पेरेंट्स और टीचर्स उनकी मदद कर सकते हैं धन्यवाद माननी यह आखरी सवाल है कृप्या इस बारे में हम सबको कुछ कहें भारत जैसे देश में यह डिप्रेशन वाली बात जो है वो बहुत परेशान करने वाली बात है भारत की जो मुल्गुत समाज रचना है उस में इस प्रेशर को रिलीज करने की ववस्ता है सहज ववस्ता है लेकिन दुर्भागे से समाज ववस्ता में जो परिवर्तन आए है परिवर्तन तो आते रहते हैं वो कोई बुरी चीज नहीं है लेकिन कुछ ऐसी चीज़ आई है जिसने स्थिति पैदा की पहले हमारा जॉइन फैमिली हुआ करता था और जॉइन फैमिली होने के कारण बच्चा दो बाते पिता जी को नहीं कह सकता था दादी मां के आगे कह देता था मन हलका हो जाता था दो बाते दादी मां से कहता था लेकिन लगता था कि जरह मां से पूछ लूँ तो वहां जाकर एक प्रकार से उसको एक अफसर मिलता था अपने आपको एक्स्प्रेस करने का आज स्थिती ऐसी है कि एक्स्प्रेशन के लिए कम सप्रेशन के लिए जादा इस तरफ हम बढ़ गए हैं और ये जो कुकर फट जाता है उसका मूल कारण यही है कि इस प्रकार की भाब भर जाती है उसको बाहर निकलने के लिए जगा चाहिए इसे बाहर निकलने के लिए जगा चाहिए इसे बाहर निकलने के लिए जगा चाहिए इसे बाहर निकलने के लिए जगा चाहिए माबाप ने बच्चों के साथ उसकी रूची के अनुसार खुले पन से बाते करनी चाहिए तो अगर मानली जो होस्टेल भी चला गया तो उसको विस्वास है कि इस परिच्थिति को मेरे माबाप को मैं बताओंगा तो समझेंगे लेकिन अगर आप कट आफ है और कितने मार्स आए क्यों देर से आए किसके साथ गए थे फोन किस पर बात करे इसी में लगे रहे तो एक एक कट समस्या पैदा करता है दूसरा यह माबाप का जिम्मा है कि डिप्रेशन अचानक नहीं आता है कि बहुत एक लंबी प्रोसेस होती है कि कुछ एक होता है जो एक्साइटमेंट में कुछ कर दें वो अलग बासे लिकि जाता तर दीरे धीरे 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 वह लुड़कता जाता है जागरुक माबाप देखते है क्या बाता है भाई यह पहले तो बड़ा अगडर करते देख खाता नहीं था अच्का बात नहीं करता है यह अच्छानक उसका वेड़ बढ़ रहा है साइक्जोजी कर लिए क्या हुआ फुरन माबाप देखते भी जुश होगा तब यह कभी सोता नहीं था दोपर को आज अफिस आ गया अचानक सो गया कमरे में चला गया तो मूँ धंकर के बैठ दया क्या कर रहा है अगर उसको वो जागरू तवस्था से लेते हैं और उसको वसी समय हंडल करते हैं तो बाद में कर बाहर जाता है तो दूसरा कहीं पर भी जाते है माबाप ने देखना चाहिए कि वहां किसन किसी परिवार से उसको हम जोड सकते हैं कि बच्चे को जान पहचान माले किसी से उसके लिए थोड़ा खर्च करना पड़े तो खर्च करना चाहिए और उनसे कहना चाहिए जोरा पई सबता में एक दिन जब छुटी हो तो में अगर थोड़ा बहुत होगा तो उसको एक दीरे दीरे एक नया परिवार मिल जाएगा फुल जाएगा दूसरा कांसिलिंग से हमने संकोच नहीं करना चाहिए कभी-कभी तो माबाप को लगता है कि कहीं लीख हो जाएगा तो किसी को पता चलेगा कि बेटे का करना चाहिए बच्चे के साथ सही तरीके से बात करने वाले एक्सपर्स होते हैं वो दीरे दीरे उसके भीतर की जो भी बिमारिया है उसको निकाल देते हैं लिए होस्टेल में जो रहते हैं उनको मेरा एक छोटा सा अपना अनुभव के आधार में में बताता हूँ कर सकते ह हो सकता है कुछ गटना ने आपको परिशान कर दिया है या कुछ आपने सुना है आप बेचेन है मन का आक्रोश मैंन की वेद्रा कैसे प्रगड करना पूर आस्ता नहीं सुनता है कुछ नहीं आप हो सके तो होस्टेल के बहार जाईए किसी पैड पे नीचे अकेले बैठिये और एक नोटबुग ले जाईए उस कागज पे सारी घटना का वरणन लिखती जिए लिखते चले जाईए क्या हुआ कैसे हुआ किस ने क्या कहा खुद को क्या लगा सारा जितना जैसे फिल्म दिखती है सही सारा लिखते चले जाईए फिर उसको पढ़िये मत वहीं पर उस दखेखेए अपर अब जाए फिर भी मन हलका नहीं हुआ दुबारा लिखिए पहले अगर आपने आठ पेज लिखाऊगा दुबारा लिखेगा तो तीन चार पेज में हो अब बात आजाएगी पिर भी उसको फाट दीजिए तुकड़े जिम में डाल दीजिए तीसरी भार ल तेजिए पार वही बात एक डेड़ पेज में आ जाएगी वी ट्रका जो है तक गज पर टपकता जाएगा अंदर से कम होता जाएगा आप एपसलूटली डिलक्स पिल करेंगे आपको ये भी डर नहीं रहेगा कि कोई पढ़ लेगा तो किसी को बताऊंगा हम बात क्यों बताते नहीं है डर लगता है यार इसको बताऊंगा वो किसी और को बताऊगा तो मेरी तो बही जदी हो जाएगी खुदी अंदर एक जगा है खुदी लिखें उसको फार दे आप देख लेना घर में भी ऐसा वातान बिगड़ गया हो ममी लिखना हो पड़ाना हो और मान लीजिए आप लगते हैं आप अलग से बैठ करके लिख लीजिए आपके भीतर की सारी जो मानवी विकृतियां है वो कांगेच के नहारे से भार निकल जाएगी यही अल्टिमेट उपाई नहीं एक छोटा सा उपाए है यह छोटा सा उपाई भी कुछ पल के लिए तो आपका साहरा कर सकता है खुद को खड़े होने की ताकत दे सकता है दूसरा कोई एक अगर होस्टेल में रहते हैं तो कोई सीनियर स्टूडन्ट हो या टीचर हो कोई एक हमने डून के रखना चीज जिस पर हम भरोसा करें उससे कभी मन की बाते बताया करें कि देखो यार इस बार तो मा का फोली नहीं आया चीज बड़ी नहीं होगी उसके सामने को तो वो कहे क्यों किसे रहे हैं मा काम में होगी मेरा मन कहा चल दो गंड़े से देखो आज जन्मदीर है मा का फोनी या हो सकता है वह इंटरनेट के प्रफोनी नहीं हो सकता है मोधी सरकार की बाते कुछ भी हो लेकिन इंटरनेट नहीं चलता हूग कि अधर हम गुष्षा माँ पी निकालते हो टेक्नलोजी फेलियर हो सकता है तो जो एक छोटा सा वाला अरे चिंटा मत कौरो चलो चलो खा लेते हैं चलो यार होस्टिल में चलो खा लेते हैं कोई बात तेरह जन्मदीर मानें यह अरे चलो पन जाते मेरें पैसे जाधा नही चॉकलेट खा लेते हैं, एकाद दोस्त, तनाव पुन जिंदगी को भी, भावत हलके फुलके से ठीक कर लेता है, मैं समयता हूँ, जीवन ऐसा खुला पन हो जाया, और मुझे तो, मैं बहुत छोटी आयू से बाहर हूँ, तो मैंने जिंदगी को एक अलग तरीके से देखा है अगर उतार चड़ाओ से जिंदगी मेरी गुजरी है, और इसलिए मुझे इन चीजों को व्यहवारू बाते, उसे ने मुझे जीना सिखाया है, और मैं समझता हूँ कि शायद मेरी जैसी जिंदगी अलग थी तो, सबको काम नहीं आ सकती हैं, लेकिन छोटा साइ प्रयास है लेकिन डिप्रेशन को लाइट ना बच्चों ने लेना चाहिए, ना गार्डियन ने लेना चाहिए, ना टीचर ने लेना चाहिए, ये अट्मोस प्राइरिटी होना चाहिए, अगर समय ते रहते हैं, सही तरीके से उनको साथ आप कॉम्मिनिकेट करेंगे, बात चीत समाज बिताएंगे स्थिती को बड़ी आसानी से निकाला जा सकता है और भारतिय समाज विवस्ता ऐसी रही है कि जिसने हमें परिवार में ही एक प्रकार से हमारा डियने ऐसा बना हुआ है हम ऐसी चीजों को आसानी से जेल सकते हैं ऐसी चीजों से जूच सकते हैं और ऐसी ची करने का बहुत ही अच्छे सवाल आप लोगों के थे मुझे भी मुझे भी आराम से आप लोगे से बात करने का मोगा मिला लेकिन मेरी अभीभावों को से एक आखरी एक बिंती हैं कि आप कभी अगर आपका बेटा 14 साल का है तो दिन में एक बार मा और बाप दोनों दिन में एक बार आप जब 14 साल के थे तब क्या होता था तब आपके मन में विचार क्या आते थे तब आपके माबाप जो करते थे उसे आपको क्या होता था एक बार याद कर लेंगे आपके बच्चों के बिच का तनाव करेगा खोद ही एक बार याद किजिए कि आप 14 साल के थे तब क्या होता तो 14 साल के बच्चे के साथ क्या करना वो आपका ही अनुहों आपको सिखा देगा आपके माबाप से आपने जो सिखा है वो सिखा देगा लेकिन बहुत माबाप है वो अगर पचास के हो गए तो चाहते हैं बच्चा भी पचास से उनसे बात करें आवश्यक्ता है बेटा चौदा का है बाप चौदा का बन करके उस बेटे को समझने की कोशिश करें मैं फिर एक बार आपको बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं यह एक्जाम उत्सव बनें आप जीवन को सफल बनाएं जिन्दगी को जीतें आपकी जिन्दगी की ताकत है पर्चे में लिखे हुए गुणांग यह जिन्दगी में अल्टिमेट नहीं होता है हम अपने आपको एजुकेट भी करें हम अपने आपको ट्रेंग को जीतना महत्वा एजुकेशन का है उतना ही महत्वा जिन्दगी में ट्रेनिंग का है यह संतुलन बना करके चले मेरी आप सबको बहुत बहुत शुब कामना आएं बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद मानी प्रधान मंद्री जी हम सबको प्रेरित करने के लिए परीक्षाई जीवन और मृत्यू का प्रश्ण नहीं है परीक्षाई जीवन और मृत्यू का प्रश्ण नहीं है आईए आज हम से दो